आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने करेंट हेवन के टूब चैनल पर आसा करते हैं कि आप सभी लोग बहुत ही बहेतरी होंगे और इस सेशन को डेली आफ़ालो कर रहे होंगे साड़े नौब जे तो इस सेशन में हम आप सभी के लिए अभी तो फिलाल में मे सिरीज यहां से उठाया हुआ हूँ तो कल मैंने जैसे पांच कराया था आज छह साथ को सन आठ को सन ऐसे लेके चलूँगा अब मैं डेली तो किस सिरीज को पहले एक खतम करूं इसमें चाहे जो भी सब्जेक्ट आते हों पहले इस तरह से पढ़ा है या फिर सेक्शन वाइ यह दोनों मैं कांटीनिव बेसिस पे स्टार्ट कर दूगा डी एससवी और सुपर्टेट के लिए जो कि आपके लिए बहुत लाब दायक होने वाला है ठीक है ना चली स्टार्ट कर लेते हैं देर न करते हुए फटा फटा आप लोग सेयर कर देंगे इस टाइम लाइट भ सब्सक्राइब बाहर एक भी प्रस्ट नहीं आने वाला है आप अप बहु बहु 40 स्ट थीक संख्या नर्दी पहली और दूसरी के बीच का अनुपाद 2 बटे 3 तथा दूसरी और तीसरी के बीच का अनुपाद 5 बटे 8 है तो दूसरी संख्या बताईए इस तरह से या एक त आपसे भी लगा सकते हैं लेकिन आपको ओतोग जरूत कब पड़ती है जो आपके सामने आप संथोंस हो यह आपको आपसंस नी चली लगाते हैं थोड़ा सक्थ्क्राइल पहला संख्या है और दूसरा संख्या थ def दिया है और दूसरी और तीसरी का आनुपाथ दिया है वह हमें कितना पांच और आठ का दिया हुआ है तो बता दो पहली दूसरी तीसरी का नुपाथ कितेंना हो यानि कि पहली संख्या 10 है, दूसरी 15 है, तीसरा रेशियो में 24 है, इन तीनों का एडिसन हमको दिया है अंठान पे, यानि कि इसका एडिसन करी उन्चास आ रहा है साइद, 10, 10, 20, 20, 40, और 49, उन्चास बराबर रेशियो में कितना दिया है, रेईल में अंठान भी दिया है, त तो एक, एक के बराबर कितना हो जाएगा, दो, कैंसिल करेंगे, एक बराबर दो आ गया, जब एक की वैलू दो है, तो बताओ, दूसरी संख्या आम से पूछ रहा है, दूसरी संख्या कितना है, 15 है, तो 15 दूना 30, अगर पहली संख्या पूछता, तो 10 दूना 20, अगर तीस स्रीज संक्या पूस्ता 24 दूना 18 तो यह हो जाता आपका वैलो क्लियर है कुर्शन नंबर पहला हो चुका हम दूसरे पर चलते हैं हमी रेज भी करते चले जिससे आपको आसान हो देखिए यह भी क्योशन बहुत साथ आसान है यदि आर्थ रिज्या के वृत्त के अंतरगत एक संखटबुच विनिर्मित हो तो उसका परिमाप होगा यह देखिए आपके स्रीज का प्रशन है आप इसको एक तरह से साइट करी नहीं सकते बीना लगाए आप साइट आर बोला जारा है इस वृत्ति के अंदर खटबुच संखट बुच बना है यानि जो भुजा वाला आपकरती बनाया जिसके सारे भुजाएं बराबर है यानि कि मैं बना देता हूं एक दो तीन चार पांच और है इन सब का भुजा बराबर है यानिकि यह आ आर है तो यह आपको मतलब होता है तो सभी योग नहीं आ एग 14ग बीच वाले को में जोड़ ले तो 6 जानी कि 6 वै biss ओनको हो जाएगा 6a कैसा एंसर हो चाहेगा इसका एंसर हो जाएगा एंसर हो जाहिए इसका इंसर के इसार कितना हो जाएगा 6a किसी कोड को किसी त्रिभुज के अंता केंद्र को सुनेशित किया जाता अभी लंबो से कोडों के अर्धक अर्धकों से तीसरा आपसन मादिकाओं से और चौथा आपसने भुजाओं के लंब अर्धकों से तो याद खना किसी भी त्रिभुज के किसी भी त्रिभुज की बात करता है अगर कोई भी त्रिबुज हो और उसके हमको अंता केंद्र देखना है जब अंता केंद्र देखना होता है तो उसका जो कोड होता है ना कोड जो होता है उसी का हम क्या करते हैं कोड समधिभाजक उसे बोलते हैं कोडों का आधा कर देना कोड का आधा करेंगे तो जहां अन्ता केंद्र पता चलता है ठीक है एक एक चीज में क्लियर करूंगा यहां वे तो प्रश्ण आप कर रहे हैं अभी जब क्लास से स्टार्ट करेंगे तो ज्यामिती बिल्कुल आपको घोल के पिलाने वाले हैं पस आप सभी के जो इतर से वह है ना प्यार है आप सभी नहीं करते हो में पता है किसी त्रिबुच के अन्ता के अंद्र आज यह नेक्स्ट देखें एक हजार एक का क्यों बताना है यह भी बहुत सिंपल सा प्रश्ण है हलुआ सा प्रश्ण है आप सभी लोग कर सकते हैं बस आपको जितने भी फर्मुलाज है ने वह याद होने चाहिए 장이ई हज घग का देखें एक हजार अब इसमें आप करोगे ऐसे करके प्लस एक हजार कीव प्लस थी हुआ इक हजार कीव यानि आपको इस तरह नहीं आपको बस में लिखके दिखा रहा हो प्लस तीन का क्यूब 9, प्लस तीन त्रिका 9000, 9000 का गुड़ा 1000 में कर देंगे कितना हो जाएगा, 1003 में, 9000, 3 त्रिका 9000, गुड़े 1003, कर लिजी गुड़ा, देखे भाई, पहले हम क्या करते हैं, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 0 को लिख दिया, फेले, इसका मेंटिप्लाइइस में नव सुनने सुनना, दो, नव सुनने सुनना, नव एक कम नव, यह आ गया, और यह वाला नव, यहाँ पे, 0000000, एड़ कर दिजी, 900720910, यह आपका उत्तर होगा, ठीक है न, चलिए अगले पर चलते हैं, प्रस्ट बहुत ही आसान आते हैं, आपको पता होना चाहिए, बस अब प्रैक्टिस करते चलो, बस अपनी संख्या बढ़ा लो भई, यदि किसी संख्या का 20%, 120 हो तो उसी संख्या का 120% कितना होगा, यदि किसी संख्या का, किसी संख्या का 20%, 20% यानि 20 बटे 100 कितना हो, 120 हो, तो 120 बताना है, तो यह एक्स बराबर कितना हो जाएगा, 120, संख्या का 120 परसेंट कितना हो जाएगा 720 अगर पूशा होता हुआ संख्या बताओ पहले तो यह वाला नहीं करता मैं सिर्फ इससे काटा 20 पचेसा हो बारा पचेसा अच्छेस हो जाता समझ यह नहीं चलिए नेक्स कोशन क्या जाते हैं निम्न में से छोटी भिन बताई देगे यह वैलू जो आपको दिया रहाता है सबसे सिंपल फंडाईया है ना गलत होने का कोई चांस ही नहीं रहेगा यह लिए लिए बता दूगा पर आपको उसमें आपको करना क्या होगा सिर्फ और सिर् अब 22 का भाग लगयाऊ 10 यव था राँगद ढोलजगेक통 10 अब बता दूग कौन सबसे बड़ी जूटी गरे चालिया वाली है ना जबसे बड़ा है और सबसे चुटा कौन सब्से च्छोटी है यह वालाःद जो तुमने 5 दो वाला याणि 19 वटे च्थीस तो 19 वटे च्थीस आपका सबसे बड़ा है सबसे चोटा है और 5 वटे 6 सबसे बड़ा है यह चीज यहां बता सकते हैं ऐसे चलिए नेक्स्ट लास्ट वसें करते हैं लोग एक आयत की लंबाई एक आयत की लंबाई एक 25 प्षेंट विद्धी होती है कि चोड़ाई कितने परसेद घठा दिया जाए ताकि उसका चैतपल समानद है उसका इतने में से घठा पचीस में से घठा जा रहा है अगर पहले फहले सब उसका छौड़ाई、 उसका लंबाई पहले पहले 100 था, तो अब कितनी वें 2025 हो गया पहले 100 था अब हो गया 125 , सौ उसकी लंबाई भी थकी, सौ उसकी च्णाई भे थकी हमने मानते हैं हम लोग कोई भी परसंटेज अ nuoता है तो बहिया, बता दो, प्रतिसत से निकाल दो, कितना कम करोगे, कमी कितनी किया जाएगी, 120, हो गया बाद में, 100 को आमने घटाया, किस में से, 125 में से, उड़े 100 कर देजी, हो गया, 25 सेओं का 100, 25 से 125, 125 में से 100 हो जाएगा, तो कितना आगे, सब्सक्राइब करूँगा। जल्द आपके सामने अब बताना कैसा लगा सेशन आप इसके लाइक सेयर करूए बहुत जल्द आपके सामने झाल